Yo! What's up my boys? This is Faraz and thank you for coming back to the channel. I hope you all are doing great. So, दोस्तों जो आज वीडियो में बना रहा हूँ, वो basically हम सब का फेवरेट कॉन्सोल के उपर है and the most selling console also which is PS2. So, दोस्तों ये वीडियो उनके लिए होगी जो collect करने की सोच रहे हैं ठीक है उनके लिए बहुत जादा informative होगी और जो लोग सोच रहे हैं कि वो PS2 खरीदें as their first console. So, ये उनके लिए भी है और वैसे तो सब के लिए, सब दे हो, ठीक है? So, दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दू इस वीडियो को मैं कैसे लेकर सलूंगा, सबसे पहले मैं बात करूंगा about the models which came, second मैं बात करूंगा accessories की जो भी PS2 में आईं और third बात मैं करूंगा about the top games that you must have if you have PlayStation 2. ठीक है? So, let's get started. So, दोस्तों जो first PlayStation 2 आया था उसका नाम था PS2 Fat और ये launch हुआ था 4th March 2000 in Japan. It's been 19 years now. दोस्तों PlayStation 2 Fat अगर मैं कहूं ये अब तक का सबसे दाधा अग्लिएस console रहा है, जितने भी आये हैं और इसकी जो tray थी, जिसमें हम disc डालते हैं, वो बाहर की तरफ आती थी, तो इससे तूटने का धर रहता था PlayStation 2 Fat का, जैसे आजकल हम क्या disc अंदर डालते हैं और वो process करता है या PS2 Slim में आपने देखा, अगर tray open होती थी और हम disc अंदर डालते हैं, इसमें disc बाहर आती थी, और इसका जो fan था दोस्तों, जो system को cool करने के लिए जो fan होता है, वो बहुत जादा बड़ा था, बहुत अवाज करता था, और एक अच्छी बात जो इसमें ये थी, कि इसका ए इसके इन गेमों के लिए बहुत जादा फाइदर मंद था, expansion port, और दोस्तों, starting में Sony ने permission भी दे दी थी, that you could install Linux in your PlayStation 2 FAT, but क्या हुआ था, क्योंकि लोग piracy करने लग गए थे games की, इसलिए उन्होंने ये permission वापस ले ली थी, दोस्तों, एक और कमी थी PlayStation 2 FAT में कि इसमें कोई network output नहीं था, हम अपना ethernet cable interconnect नहीं कर सकते थे, so उसके लिए हमें एक network adapter खरीदना पड़ता था, then we could play an online game, so ये सीम रहा था, और एक और बात थी, जो PS2 FAT था, जो हमारी PS2 की जो disk आती थी, पहले एक black आती थी और एक blue आती थी, तो जो black वाली disks थी सारी, वो सारी PlayStation 2 FAT में च होती थी, वो कभी कभार नहीं चलती थी, और बहुत फ़नी बात थी कि PlayStation 2 डिजाइन ही अपनी गेम्स के लिए बनाया गया था, और उसमें ही वो गेम्स नहीं चलती थी, plus जैसी God of War की original अगर आप डिस देखोगे, God of War 1 की, वो जो disk होती थी, वो डियो लेयर डिस्क होती थी ठीक है, और वो भी कभी कभार इस PlayStation 2 फैट में नहीं चलती थी, so इतनी सारे compromise करें हमने, then came PlayStation 2 Slim, और वो मेरा favorite console है, उससे भढ़िया console आज तक नहीं बना, सबसे जादा बिका भी होई है, उसके unit सबसे जादा बिक हैं throughout the world, ठीक है, और दोस्तों जो जारी कमिया थी, internet port आगया था इसमें, अब डिस्क जो डालने के लिए, वो tray pop-up होती थी, उपर की तरफ आती थी, so less damage होता था, कोई mechanical part damage नहीं होता था इसकी वज़े से, और network port ज और दोस्तों, एक सबसे बड़ी बात, कि PlayStation 2 अगर आखो नहीं पता, जो हमारे पास PlayStation 2 Slim है, वो एक backward compatible है, मतलब उसमें सारी games PlayStation 1 की चल जाते थी, वैसे ही PlayStation 2 में अब तक की सबसे बड़ी library है games की, उसके साथ PlayStation 1 की library भी अगर आप add करतो, so आप देख सकते हो, मतलब एक अलगी दुनिया खुल चुके है games के लिए, ठीक है, so ये खास यत थी PlayStation 2 Slim की, so दोस्तों, now let's talk about the accessories for PlayStation 2, जो first accessories है, जिसके बारे मैं बात करूँगा, वो है DualShock 2, आपने देखा ही होगा DualShock 2, सबने देखा ही है, इसका design similar था DualShock Analog से, but it was a successor of DualShock Analog, इसमें जो दो खास features add होगा था, वो L383 button add होगा था, DualShock vibrations तो थी, जब भी DualShock कहते हैं, और L2, R2 button थोड़े से different थे इसमें, और दोस्तों, बहुत सारे colors आता था, translucent color में आता था, solid black color में आता था, grey, silver color में भी आता था, बहुत सारे थे, और इसके official wireless, मनलब जैसे ये वाले wireless होते, DualShock 3 ऐसा नहीं था, ले इसमें भी बहुत सारे wireless controller बनाते हैं for PlayStation 2, उसमें हमारे पास card होता, wireless connectivity के लिए, वो हम, जो port होते हैं न, controller को connect करने के लिए on PlayStation 2, उसमें डाल देते हैं, और फिर हम on करते हैं, तो मेरे पास भी था, एक Sony का ही था, शायद, official Sony का PlayStation 2 का था, मेरे पास, I remember, मुझे किसीने gift किया थ किसने किया था, अब बात करते हैं दोस्तों, memory cards की, आपको पता ही है, memory cards आते थे PlayStation 2 के, 88 MB के, 16 MB के, और मेरे साब से 64 MB तक मैंने देखा है PlayStation 2 का card, उससे ज़्यादा मैंने अब तक नहीं देखा, तो मतलब वो 8 MB का card भी बहुत सारी, at least 20 games का data वो store कर लेता था, और बहुती ज games खेलते थे, वो सब कुछ waste हो जाता था, मेरे साथ भी आता, मैंने अपना पेला PlayStation 2 लिया था, when I was in 5th class, I think in 2005 और 2006, शायद हा, so, जब मैंने उसको खरीदा था, मैं भूल किया था, memory card लेना और उसकी भी कोई ज़रूरत होती है, so, मैं जितने गेम्स खेलता था, GTA, Y City Stories खेलत है, मेरे साथ से, वो 100 रुपे तक का, अगर मिल जा तो बढ़िया है, लेकिन जरूरी है लेना, and हाँ दो, so, जैसे कि मैंने आपको पता था, PlayStation 2 is a backward compatible device, उसमें PlayStation 1 के games खेल सकते हैं, but, अगर आपके पाद PlayStation 1 का memory card नहीं है, so, आप PlayStation 2 में, PS1 का game, अगर खेल रहे हैं, तो, आप PlayStation 1 game on your PS2, then you have to buy a memory card of PlayStation 1, so, ये चीज बहुत लोगों नहीं पता होती है, मैंने सोचा, जरूर बता हूँ आप लोगों को, और, एक और बात बता रहा हूँ कि, जो accessories में ही आती है, कि, your PlayStation 2 can do HD output, HD output कहां तक, 480p or 480i तक, कर सकता है, but, उसके लिए, आपको, component cables खरीदने से, अगर Amazon में मिल जाते हैं, so, वहां से खरीद लो, क्योंकि, पता, color TV, normal TV में तो अच्छा ने लगेगा, लेकिन, आज कल के, जो modern TV है, modern TV, model बोला ता मैंने, modern TV जो है, आज कल के, उसमें बहुत जादा अच्छा output आएगा, so, go for it, और जादा महेंगा नहीं आएगा, जो मेरी favorite games थी, और जो, सच में PlayStation 2 की, जो सारी fantastic games थी, जिसने फाड़ दिया था PlayStation 2 की, लिमिट तक पुछा दिया था, उन games के बारे मैं बात करूँगा, सबसे पहले, Shadow of Colossus आपके पास होनी चाहिए, ये एक game थी, जिसने PS2 को अच्छा push कर दिया था, बहुत जादा push कर दि ठीक है, उसके बाद Final Fantasy 12, ठीक है, आपके पास हो तो बहुत बढ़ी आए, third is Mortal Kombat, Chaolin Monks, भाई साब, बहुत प्यारी games थी, दो प्लेयर साथ खेल सकते थे, साथ, बैठे-बैठे, story mode, दो प्लेयर, एक साथ खेल रहे है, अलगी मज़ा था या PlayStation 2 की games का, बहुत मज़ा था, बहुत छोड़ा था, actually मैंने जब अपना PlayStation 2 खरीदा था, सो मेरे friend ने खरीदा था, उसका देखकर मैंने खरीदा था, मला बहुत में, मुझे कुछ नी बादा था, और मैंने देखा, एक दिन वो God of War 1 खेल रहे है, मैंने का, भाई साब, यह कैसे हो सकता है, यह तो real है, यह इतने अच्छी चीज एक TV पर कैसे आ सकती है, इतने अच्छे ग्राफिक, सब कुछ कैसे हो सकता है, भाई, मैं तो बहुत जादा फैसिनेट हो गया था, उसको देखकर, और इतने जादा सही मार काट हो रही थी, adult, बहुत जादा, highly adult गें थी उस ताइंग के साब से, हम लो से बेटर थे, पुश कर दिया था, भाई, लिमिट पहुचा दिती, जैसे आज PlayStation 4 की लिमिट आ रखे, Days Gone ले आया है, और भी आने वाले गेंज ले आएंगे, Cyberpunk ले आएगा, वो ही हाल, वो ही हाल, PlayStation 2 का, God Over 2 ने कर दिया था, आज करते है, GTA San Andreas जो होनी चाहिए, GTA YCT आपने ख ट्रैश कर सकते थे, जितना भी ट्रैफिक आ रहा है, मैं seriously, वो जो ट्रैफिक होता है, मैं हेट करता था, मुझे मानना था, या रूम को, मैं सब को पीसे से टक्क्रे मारे जा रहा हूँ, अलगी road rash था, बहुत ही मजा आता था, Burnout Revenge में, सबसे epic game है मेरे साब से आज तक की, जितनी car racing games आई है, सबसे फिर बात करते है, Bully, मेरी favorite PlayStation 2 game, कैसे बता हूँ कैसी favorite है, इसके लिए एक अलगी soft corner है मेरे लिए, जब ही मैं चाहता हूँ या PlayStation 4, जो नेक्स जेन जो भी आई, और Rockstar की नही गेम, नेक्स जेन में या PlayStation 4 में पक्का Bully 2 हो, उसके बाद बात करते है God Hand, God Hand बहुत ही जादा फार गेम थी, बहुत ही जादा action adventure, बहुत ही जादा action था, उसके साथ ही मैं बात करूँगा, total overdose, अलग लेवल की action game था, बहुत ही प्यारा action game, ऐसे slow motion में ऐसे ऐसे मारता था, max pinch जैसा, ठीक है, वो भी बहुत funny और बहुत ही full action adventure वाली game थी, उसके बा करें, reboot करें, नई series बना है, मैं नहीं चाहता, बस हो जाना चाहिए, यह games आनी चाहिए, बहुत ही ब्यारी games थी, यह सो दोस्तों यही था इस वीडियो में, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, so please hit the like button, subscribe करना, share करना, यह तरीकी की informative video भी हो गई, buying guide भी हो गई होगा, बड़े-बड़े बच्छे, feel कर रहा हूंगा, nostalgic, जैसे कि मैं कर रहा हूँ, I miss my PlayStation 2, so कोई नहीं, hit the like button, subscribe करना, share करना, और मैं ऐसी आपके लिए, हर एक console की buying guide और ऐसी history ले कर आँ, take care and keep watching Faraz Vyan V, कहीं भी, कभी भी, bye.